परभास को पेंड इंडिया अश्टार का तमगा हासिल हुआ इस फिल्म की कहानी से लेकर इसके भव्य सेट, दंदार किरदार और सांदार किनेमिटर ग्राफी के तरसकों के दिलो दिमाग में एक अलग तरकी छाप छोड़ी थी अब जब की कुछ समय पहले ये बास सामने आई थी कि अभिनेता प्रभास और निर्दसक राजा मोली बाहु बली चेप्टर 3 के लिए दोबारा हाथ मिला सकते हैं सबसे फैंस को इसका बेसबरी से इंतिजार है तो चलिए जानते हैं बाहु बली चेप्टर 3 को लेकर कहां तक पहुंची है तैयारी और क्या इसमें जुड़ी जरूरी अपडेट फिल्म बाहु बली पार्ट 1 और पार्ट 2 दून ही जबर्जस्त हिट रहे थे ऐसे में इसके तीसरे भाग यानि फिनाले को लेकर दर्सकों की उमिदें बहुत ज्यादा है फिल्म बाहु बली को लेकर जानकारी सामने आई थी कि इस बिचार किया जा रहा है कि वहीं रिपोर्ट के मुताविर बाहु बली के मेकर्स ने फिल्म की तिसरी फ्रेंचाईजियों को लेकर कहा था कि बाहु बली में अभी इतना असकोप है कि इसमें एक और कहानी बुनी बाहुबली के दूसरी भाग में जहां अभिनेता परभास ने अपोजित देव सेना की भूमिका में जहां एक्ट्रेस अनुसका सेटी नजर आई थी वहीं बाहुबली पार्ट वन में तमन्ना भाटिया ने उसकी अपोजित रोल प्ले किया था अब जब की तिसरा भाग बनन से इस बात की पूश्टी नहीं हुई है बाहुबली का हर किरदार लोगों के जहन में बसा हुआ है चाहे वो कटपा हो या सिवगानी देवी या फिर भलाल देव बाहुबली में जितना अहम नायक के रूप में परभास को दिखाया गया था उतना ही दमदार भलाल देव का किरदार भी था इसे अभिनेता राजा दुबी बत्ती ने निमाया था अब किसरे भाग में भी दर्सक परभास के टकर में किसी दमदार अभिनेता के साथ देखना चाहते है फिलाल अभी इसे लेकर कोई जनकारी सामनी नहीं आई है जबकि इस बात के बारे में चर्चा है क कहानी वहीं से उना जाएगा तो ऐसे में अगर किरदार वहीं से हो तो फैन्स के लिए कितनी ट्रेट से कम नहीं है अब लगता है दर्सकों को बाहु बले थिरी का इंतिजार तो करना पड़ेगा बड़ ज्यादा करना नहीं पड़ेगा तो दोस्तों आप सभी लोग लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे इस वीडियो को लाइक करें आप से मिलते हैं नेक्स वीडियो में